बीते कुछ समय में हमारे देश में स्पेस सेक्टर से जुड़े कई बड़े काम हुए हैं। देश की इनी उपलब्दियों में से एक है इन स्पेस नाम की एजन्सी का निर्माद। एक ऐसी एजन्सी जो स्पेस सेक्टर में भारत के प्राइवेट सेक्टर के लिए नए आउस को प्रमूट कर रही हैं इस सुरुवात में हमारे देश के युवाओं को विशेस रुप से आकरशित किया है मुझे बहुत से नवजवानों के इससे जुड़े संदेश भी मिले हैं कुछ दिन पहले जब मैं इन स्पेस के हेड़क्वाटर के लोकारपन के लिए गाया था तो हैरान हुए बिला नहीं रह पाएंगे जैसे कि स्पेस स्टार्टप की संख्या और स्पेड को ही ले लीजे आज से कुछ साल पहरे तक हमारे देश में स्पेस सेक्टर में स्टार्टप के बारे में कुछ सोचता तक नहीं था आज इनकी संख्या सो से भी ज़्यादा है ये सभी स्टार्टप ऐसे ऐसे आइडिया पर काम कर रहे हैं जिनके बारे में पहले या तो सोचा ही नहीं जाता था या फिर प्रावेट सेक्टर के लिए असंभव माना जाता था उधार के लिए चेन्नाई और हैदराबाद के दो स्टार्टप से अगनिकूल और स्काई रूट ये स्टार्टप ऐसे लाँच वेहिकल विक्सित कर रही हैं जो अंतरीक में छोटे पेलोर्स लेकर जाएंगे यही हैदराबाद का एक और स्टार्टप त्रू स्टेलाइट डिप्लोयर और सेटलाइट के लिए हाइट टेक्नोलोजी सोलर पैलर्स पर काम कर रहा है मैं एक और स्टार्टप दिगन तरा के तन्वीर एहमत से भी मिला था जो स्टेलाइट के कच्चरे को मैप करने का प्र स्पेस के कच्रे का समाधान निकाला जा सके दिगंतरा और द्रूप स्पेस दोनों ही तिस जुन को इस रोके लॉंच वहिकल से अपना पहला लॉंच करने जा रहे हैं